प्लेनेरियन फ्लैटवॉम वैसे तो ये पानी में पाया जाने वाला जीव है लेकिन इसकी कुछ नसल ऐसी भी होती है जो नमी वाली जगह पर रहती है इनके बारे में खास बात ये है कि अगर आप इनके पीछे चाकू लेकर दोड़ पड़े और कई टुकडों में काट दे तो भी ये मरेंगे नहीं बलकि जितने टुकडों में इनको काटा जाएगा ये उतने ही हिस्सों में नए प्लेनेरियन को पैदा कर देते है याद आया रखत बीच दानव की कहानी और तो और अगर इन फ्लेट वार्म को बीच से दो हिस्सों में काट दिया जाए तो इनके दो नए सिर निकलाएंगे और ये नॉर्मल लाइफ जी सकते है इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि हर नए जन्मे प्लेनेरियन में सालों पुरानी यादे भी आ जाती है जरा अंदाजा लगा कर देखिए अगर एक प्लेनेरियन फ्लेट वार्म को बीच पीसिस में काटा जाए और इन बीच को और बीच बीच हिस्सों में काटा जाए तो एक प्लेनेरियन कितने प्लेनेरियन्स को पैदा कर सकता है सोचिए और सोच कर हमें कॉमेंट्स में बताईए